नमस्कार दोस्तों, Jharkhand Defence Job के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। तो दोस्तों, आप सभी अभ्यर्थियों के लिए जो चौकीदार भर्ती की तैयारी कर रहे हैं, तो दोस्तों आप सभी के लिए एक आवश्यक सूचना निकल कर आ रही है। साथ ही आप सभी इस नौ जिले से हैं तो यह वीडियो को ज़रूर देखिएगा अंत तक, ताकि दोस्तों मैं आप सभी का जो कॉन्सेप्ट है अच्छे से समझा पाऊँ। तो चलिए समय को ना गंवाते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं, ठीक है। और चैनल पे अगर आप नए हैं फ्रेंड, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल बटन को प्रेस कर लीजिएगा ऐसे ही ऑथेंटिक अपडेट पाने के लिए। तो चलिए मेरे प्यारे साथियों, तो दोस्तों जैसा कि आप लोगों को पता होगा, पिछले कल 15 अक्टूबर को राज्य में पूरी तरह से आदर्श आचार संहिता लागू हो चुका है और सभी डीसी को जिम्मेदारी गई है अच्छे से विधानसभा इलेक्शन कराने को लेकर, ठीक है। तो इसी पे डेट पे दोस्तों एक एग्जामिनेशन डेट था 20 तारीख को पूर्वी सिंहभूम का एग्जामिनेशन होने वाला था, ठीक है। उसका एक नोटिस रिगार्डिंग आया है। साथ ही दोस्तों झारखंड में आप लोगों को पता है 24 ज़िले हैं। मैं फिर से बता दूं, 24 ज़िले में अभी तक 15 ज़िले का एग्जामिनेशन पूरी तरह संपन्न हो चुकी है और 9 ज़िले का एग्जामिनेशन अभी तक बाकी है। तो वह 9 ज़िले दोस्तों कौन सी है पहले आप लोग ये देख लें, और आप ये मत कहिएगा कि मैं प्रचार कर रहा हूँ। देखिए 9 ज़िले का जो नाम जो है वह सरायकेला खरसावां पहला जिला है, ठीक है। दूसरा जो है जामताड़ा जिला है, तीसरा दुमका जिला है, चौथा हजारीबाग जिला है, पांचवा साहेबगंज जिला है, छठा देवघर जिला है, सातवां पूर्वी सिंहभूम जिला है, आठवां रांची जिला है, नौवां धनबाद जिला। ये 9 जिले में अभी तक एग्जामिनेशन नहीं हो पाया है। तो चलिए दोस्तों अब मेन टॉपिक पे मैं बात करता हूँ। अगर आप ये 9 जिले से आते हैं तो दोस्तों अगर आदर्श आचार संहिता में आपका एग्जामिनेशन होगा या नहीं, फिजिकल होगी या नहीं, सारा कुछ हम स्पष्ट बता देंगे। आपको बुरा लगे तो ठीक और अच्छा लगे तो भी ठीक, आप अपने घर में हम अपने घर में। तो जैसा कि दोस्तों ये जो नोटिस निकाला गया था ये 14 तारीख को था और कल का जो 15 तारीख को राज्य में आदर्श आचार संहिता लागू हुआ है। तो 14 तारीख को दोस्तों रखते हुए जो एक नोटिस आई थी कि इस तारीख को ज्वाइनिंग होगा, इस तारीख को एग्जामिनेशन होगा पूर्वी सिंहभूम में, तो दोस्तों सारा कुछ स्थगित कर दिया गया है और एक नया डेट भी आ चुका है। इसमें कहा गया था कि 16 तारीख से 19 तारीख आपका एडमिट कार्ड वितरण होगा, जो कि दोस्तों आज का अखबार में भी देख सकते हैं। बीस अक्टूबर को होने वाली लिखित परीक्षा जमशेदपुर में स्थगित हो चुकी है और उनके दोस्तों ऑफिशियल एक रिगार्डिंग नोटिस आया है, अन्य जिले के अभ्यर्थी देखेंगे ताकि मैं आपको समझा पाऊँ। तो चलिए, और दोस्तों ये जो नोटिस है ये पिछले कल 15 अक्टूबर का है, यानी जो प्रेस कॉन्फ्रेंस हो रहा था दोस्तों चुनाव आयोग के द्वारा दिल्ली से, तो उनके बाद से दोस्तों जो पूर्वी सिंहभूम का जो डीसी है उनके बाद एक निर्णय लिया गया कल रात में लगभग 10 बजे के आसपास। तो चलिए क्या नोटिस निकल कर आ रही है वो भी देख लीजिएगा, और ये सभी जिले पे लगभग लागू हो रहा है, ठीक है। चलिए देखिए क्या है।
जिला दंडाधिकारी उपायुक्त कार्यालय पूर्वी सिंहभूम जमशेदपुर चौकीदार नियुक्ति कोषांग आम सूचना। इस कार्यालय के ज्ञापन इतना, चौकीदार के इतना इतना इतना, ठीक है। भारत निर्वाचन आयोग नई दिल्ली के प्रेस नोट इतना, पंद्रह दस दो चौबीस के आम निर्वाचन दो चौबीस की घोषणा कर दी गई है, ठीक है। आपको भी पता है कि चुनाव का घोषणा कर दी गई है। उक्त के अनुसार जिला अंतर्गत विभिन्न विधानसभा क्षेत्र के लिए नाम निर्देशन जो है अठारह तारीख से प्रारंभ हो रहा है। तो जैसे कि दोस्तों राज्य में दो चरणों में चुनाव होने वाले हैं, तो प्रारंभ हो रहा है, तो पूरे जिला प्रशासन के चुनाव कार्य में अति व्यस्तता के कारण 20 तारीख को चौकीदार लिखित परीक्षा के जो आयोजित जो होने वाली थी उसमें जो जिला प्रशासन को कठिनाई महसूस हो रही है, यानी 20 तारीख को आपका एग्जामिनेशन पूर्वी सिंहभूम का नहीं होगा, ठीक है। अतिरिक्त में दोस्तों चौकीदार भर्ती की लिखित परीक्षा की निर्धारित तिथि आप लोगों को स्थगित की जाती है। जो पूर्वी सिंहभूम का एग्जामिनेशन होने वाला दोस्तों वो बीस तारीख को स्थगित किया जाता है और अगली तिथि का आपका जो एग्जामिनेशन होगा सत्रह नवंबर दिन रविवार को होगा। तो यानी दोस्तों अब आप लोगों का जो एग्जामिनेशन है दो चरणों पे चुना है, आप लोगों को पता है तेरह नवंबर और बीस नवंबर, तेईस को दोस्तों काउंटिंग होगा, ठीक है। तो तेरह नवंबर को जमशेदपुर वाले का तो इलेक्शन हो जाएगा, तो आप लोगों का एग्जामिनेशन सत्रह नवंबर को होगा। तो ये आप लोगों के लिए एक सुंदर मौका है, जिनका तैयारी नहीं हो पाया है तैयारी कर सकते हैं, ठीक है, तैयारी कर सकते हैं। वीडियो पे बने रहिएगा, तैयारी कैसे करना है वो भी बताऊंगा। तो साथ ही दोस्तों जो नौ जिले के भी अभ्यर्थी हैं, देखिए ऐसा नहीं है कि सिर्फ जमशेदपुर वाले का ही जिला प्रशासन व्यस्त रहेगा, क्योंकि दोस्तों अभी नॉमिनेशन होगा, उनका स्क्रूटनी होगा, उनका फिर वापस लिया जाएगा कि कौन हम वापस ले रहे हैं, कोई कोई होता है कि नॉमिनेशन करा लिए, तो पूरे जिला प्रशासन अस्त व्यस्त रहेगा, क्योंकि बहुत कम समय में चुनाव हो रहा है, दो चरणों में चुनाव होने वाला है। तेरह को चुनाव है पहला, ठीक है, फर्स्ट फेज में, और सेकंड जो है बीस को है। तो मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों इस जो नौ जिले में है अब जो है पूरे चुनाव प्रचार में कहीं जिले का एग्जामिनेशन नहीं होने वाला है, जहाँ तक मुझे उम्मीद है, क्योंकि पूरा शासन प्रशासन व्यस्त रहेगी चुनाव को लेकर। 99% उम्मीद है कि अब आप लोगों का जो नौ जिले का एग्जामिनेशन बाकी था वो नहीं होगा, ये तय रहे। क्योंकि देखिए जमशेदपुर का 20 तारीख को एग्जामिनेशन होने वाला था वो स्थगित कर दिया, और क्या दिया है, क्योंकि उनको परीक्षा आयोजित कराने में कठिनाई महसूस हो रही है। कारण क्या है, पूरे जिला में प्रशासन के चुनाव कार्य में अति व्यस्तता है, यानी पूरा व्यस्तता चुनाव को लेकर। तो वैसे ही दुमका में भी चार विधानसभा सीट है, धनबाद में भी है, आपका गोड्डा में भी विधानसभा सीट है, जामताड़ा में भी है, साहेबगंज में भी है, धनबाद में है, रांची में है, हर जिले, क्योंकि पूरा इक्यासी विधानसभा सीट है, आप लोग पढ़े लिखे हुआ है, तो पूरे अब जो है आप लोग कंफर्म रहिए कि आप, आप लोगों का जो है, अगर आप आपका जो क्षेत्र है अगर तेरह वाले में अगर आपका आता है तो आपका दोस्तों तेरह नवंबर के बाद होगा, और जिनका सेकंड फेज जैसे गोड्डा दुमका ये सब बीस वाले में आते हैं, बीस को चुनाव होगा तो इनका बीस के बाद होगा, बीस नवंबर के बाद ही होगा। तो कुल मिला जुला कर दोस्तों पूर्वी सिंहभूम जिले का एग्जामिनेशन सत्रह नवंबर को होगी, ठीक है।
तो मेरे अकॉर्डिंग दोस्तों आप लोगों का जो नौ जिला का एग्जामिनेशन बाकी है, आप हमारे टेस्ट सीरीज से जुड़ जाए। दस मॉडल प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं मेरे भाई बंधु, आप लोगों को पढ़ने का मौका दिया, जो जिनकी तैयारी नहीं हो पाई है और अभी अक्टूबर चल रहा है, आज को सोलह अक्टूबर, अब आप लोगों का जो भी एग्जामिनेशन होगा बीस अक्टूबर या तेईस अक्टूबर के बाद होगा, क्योंकि जमशेदपुर का तो डेट रिलीज कर दिया सत्रह नवंबर को होगा, ठीक है। तो जो भी जिनका एग्जामिनेशन है इस महीने के बाद अगले महीने यानी तेईस नवंबर के बाद होगी दोस्तों। तो अगर आप सरायकेला खरसावां जिले से हैं, जामताड़ा जिले से हैं, दुमका जिले से हैं, हजारीबाग जिला से हैं, साहेबगंज जिला से हैं, देवघर जिला से हैं, पूर्वी सिंहभूम जिला से हैं, इनका एग्जामिनेशन डेट सत्रह नवंबर को अगला घोषित कर दिया गया है। तो आप हमारे साथ बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं धनबाद, रांची और पूर्वी सिंहभूम। तो दोस्तों दस मॉडल प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं अलग अलग जिले से जो भी अभ्यर्थी हैं, एक सौ उनचास रुपया का पेमेंट लग रहा है। कितना का पेमेंट लग रहा है? एक सौ उनचास रुपया का पेमेंट लग रहा है। और दोस्तों इसी नंबर पे पेमेंट करना, फ़ोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप नंबर यही है, फ़ोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप नंबर यही है, ठीक है। तो जो भी अभ्यर्थी लेना चाहते हैं, और मैं आप लोगों को खूबी बता दूं, प्रत्येक मॉडल सेट में पचास प्रश्न है, दस मॉडल में दोस्तों पाँच सौ प्रश्न रहेंगे। तो दस मॉडल प्रैक्टिस सेट लेना चाहते हैं दोस्तों, प्रत्येक मॉडल में आपका झारखंड जीके से प्रश्न रहेगा, आप जिस भी जिले से हैं, और प्रत्येक जिला का दोस्तों संबंधित प्रश्न रहेगा दस मॉडल सेट में। अगर आप लेना चाहते हैं दस मॉडल प्रैक्टिस सेट, तो देखिए एक नंबर पे, आपके नंबर पे, इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, व्हाट्सएप पे कॉल करना सख्त मना है, कॉल मत कीजिएगा, कॉल करना सख्त मना है। एक सौ उनचास रुपया का पेमेंट लग रहा है। PhonePe number, Google Pay, WhatsApp number यही है। आप जिस भी जिले से हैं दस मॉडल प्रैक्टिस सेट ले सकते हैं। पूर्वी सिंहभूम रांची से है, धनबाद से है, या देवघर से है, साहेबगंज से है, हजारीबाग से है, दुमका से है, जामताड़ा से है, सरायकेला खरसावां से है। और जामताड़ा जिले वाला के खुशखबरी है, जामताड़ा जिले के लिए दोस्तों अट्ठाईस मॉडल प्रैक्टिस सेट हमारी टीम के द्वारा बनाया जा रहा है। जल्दी दोस्तों अगले तीन से चार दिनों में तैयार कर लिया जाएगा। तो जो पहले ले चुके हैं और अदर से लेना चाहते हैं तो इस नंबर पे मैसेज कीजिएगा, छियासी इक्यावन अठासी चौवालीस तैंतालीस, फ़ोन पे, गूगल पे, व्हाट्सएप नंबर यही है। तो ज़रूर से ज़रूर बेहतर टेस्ट सीरीज लेकर तैयारी कीजिए। एक से पैंतीस से चालीस दिन पढ़ने का मौका मिला आप लोगों को, बेहतरीन तैयारी कर सकते हैं। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।